Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम मस्त वाले आलू चाट। तो उम्मीद है कि आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए मैं बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर आलू को लेकर के अच्छे से उबाल लेना है। आलू को इस तरह उबालना है ताकि आलू फटे ना और ज़्यादा गीला गीला नहीं उबालना है, हल्का ही उबालना है इसे। सेवेंटी परसेंट तक ही इसे कुक करना है। तो देखिए आलू को अब छील ले और छील कर छोटे छोटे पीसेस में इसे स्लाइस कट कर ले। गोल गोल काट लेना है इसको। देखिए इस तरह से कट कर ले। अब इतनी जो गर्मी पड़ रही है ना, बाहर का खाना बिल्कुल भी सही नहीं है। पता नहीं वो लोग कब कब बना के रखते हैं। जो भी बनाए घर पर बनाए, शुद्ध फ्रेश और खाएँ, सभी को खिलाएँ। तो बस घर पर बनाएँ खिलाएँ, वो ज़्यादा सही है। बाहर का तो पता नहीं कब कब बना बना के रखते हैं ये लोग। तो देखिए आलू को चारों तरफ़ अच्छे से फैला लेना है। अब इसके ऊपर डाल देते हैं काला नमक और इसके बाद चल जाएगा इसके ऊपर वाइट वाला नमक जो नॉर्मली हम लोग घर में डेली यूज करते हैं। यहाँ पे ये जीरा पाउडर, ये मार्केट का रेडीमेड नहीं है, इसे हल्के भून करके मैंने कूट ली थी, उसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा आता है। इसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली बिल्कुल भी नहीं है। और ये इमली चटनी, तो इमली को पहले गर्म पानी में डाल करके थोड़ा सा पानी लेकर के डाल दिए थे और उसे अच्छे से निचोड़ करके और जो भी निकला इमली उसमें हम थोड़ा सा गुड़ को ऐड करके अच्छे से मिक्स कर दिए। इसके बाद इसके ऊपर हम फैला दिए। अब इसके ऊपर जाएगा छोटे छोटे पीसेस में कट करके प्याज को। प्याज डालने के बाद हम डाल देंगे उसके ऊपर टमाटर। टमाटर को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। इसके ऊपर डाल दिए टमाटर। अब इसके ऊपर जाएगा दही। तो दही को लेकर के अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद चारों तरफ़ डाल देंगे दही को। दही डालने के बाद अब जाएगा इसके ऊपर ये इमली की पानी। इमली की चटनी अलग थी और इमली की पानी है थोड़ा खट्टा के लिए। अब इसके ऊपर जाएगा ये सेव, जिसको भुजिया भी बोलते हैं। इसके बिना तो ये पूरी आलू चाट ही अधूरी है। तो ये देखिए बन के रेडी हो गया है मेरा आलू चाट। तो ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है। बहुत ही सिंपल तरीका से, इजी तरीका से, और आराम से खाइए घर में। इस गर्मियों का लुत्फ़ उठाइए आप लोग भी। तो देखिए बन के रेडी हो गया। तो बताइए कैसा बना है, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक।
अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye.